नमस्कार, Next9news देख रही हैं आप और मैं हूं आपके साथ प्रज्ञा सिंह। महाराष्ट्र में सियासत एक बार फिर से गर्माती हुई दिखाई दे रही है, क्योंकि महाराष्ट्र में जहां एक और कैबिनेट विस्तार होना है तो वहीं 16 विधायकों की अयोग्यता को लेकर लगातार मुख्यमंत्री eknath shinde की मुश्किलें बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं। लेकिन इस बीच आपको बता दें कि आज का दिन महाराष्ट्र में eknath shinde और uddhav Thackeray दोनों के लिए बेहद ही ज्यादा खास है, क्योंकि आज शिवसेना ने अपना सत्तावनवां स्थापना दिवस मनाया। इस दौरान मुख्यमंत्री eknath shinde और पूर्व मुख्यमंत्री uddhav Thackeray दोनों ने शिवसेना को लेकर के एक बड़ा भाषण दिया, जिसके बाद अब सवाल लगातार ये उठ रहा है कि आखिरकार क्या महाराष्ट्र में एक बार फिर से बड़ा तख्ता पलट होने वाला है। इसकी वजह है मुख्यमंत्री eknath shinde संग हुई loksabha speaker om birla की मुलाकात। बीते 7 जून को जो मुलाकात यहां पर 17 जून को हुई है मुख्यमंत्री eknath shinde संग ओम बिरला की, इस मुलाकात के बाद राजनीतिक गलियारों में कयासों का जो दौर है वो तेजी से लगता हुआ दिखाई दे रहा है, बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। सवाल लगातार ये उठ रहा है कि eknath shinde संग हुई अध्यक्ष ओम बिरला की मुलाकात के आखिरकार सियासी मायने क्या हैं। जहां एक और मुख्यमंत्री eknath shinde को कैबिनेट विस्तार की जो, अ, मुश्किलें हैं वो उसे लेकर बढ़ती हुई दिखाई दे रही हैं, तो 16 विधायकों की अयोग्यता को लेकर uddhav Thackeray की शिवसेना भी अब उनकी कहीं ना कहीं मुश्किलें बढ़ाने की काम करते हुए नजर आ रही है। ऐसे में अब सवाल ये उठ रहा है कि क्या कैबिनेट विस्तार से पहले मुख्यमंत्री eknath shinde संग हुई ओम बिरला की मुलाकात का कोई बड़ा असर इस कैबिनेट विस्तार में पड़ सकता है। और आज अपने इस खास रिपोर्ट में हम इसी बात पर चर्चा करने वाले हैं कि आखिरकार इस मुलाकात का सियासी जो मायना है वो क्या कुछ निकलकर सामने आने वाला है, क्योंकि महाराष्ट्र में जहां एक और बीएमसी चुनाव होने हैं जिससे लेकर के शिवसेना जो uddhav Thackeray की शिवसेना है वो लगातार तैयारियों में जुटी हुई है, तो वहीं दूसरी ओर बीएमसी चुनाव के लिए अब uddhav Thackeray के साथ-साथ मुख्यमंत्री eknath shinde भी अपने विधायकों की नाराजगी को दूर करने में लगे हुए हैं। अब ऐसे में सवाल यही उठ रहा है कि क्या इस नाराजगी को अब मुख्यमंत्री eknath shinde दूर कर पाएंगे और क्या इस नाराजगी को खत्म करने में लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला कोई खास यहां पर रोल निभाते नजर आएंगे। तो आज इस खास रिपोर्ट में हम इसी मुद्दे पे चर्चा करने वाले हैं और जिसके लिए मेरे खास सहयोगी मेरे इस रिपोर्ट में इस प्रोग्राम में जुड़ने वाले हैं। तो अबरार, देखिए जिस तरीके से इस वक्त 16 बागी विधायक और कैबिनेट विस्तार के बीच जहां एक और मुख्यमंत्री eknath shinde संग हुई अध्यक्ष ओम बिरला की मुलाकात को आप किस तरह से देख रहे हो और क्या लग रहा है आने वाले समय में आखिरकार इस मुलाकात का कोई असर महाराष्ट्र की सियासत पर पड़ता हुआ दिखाई देगा?
देखिए, महाराष्ट्र में लगातार विपक्ष जो है कहीं ना कहीं इस मुद्दे को लेकर के सीधे तौर पर यह आरोप लगा रहा है कि प्रदेश में जो है सरकार जो चलाई जा रही है, eknath shinde जो दावे कर रहे हैं, उनके द्वारा जो सारी बातें कही जा रही है वो बिल्कुल बेबुनियाद है, क्योंकि दिल्ली में ये सारे फैसले तय किए जाते हैं। और यही वजह है कि अब जो चर्चा लगातार हो रही थी कि दूसरा मंत्रिमंडल विस्तार होगा और ओम बिरला का वहाँ पहुँच जाना, मुलाकात करना, ये कहीं ना कहीं मामला पूरा इससे ही जुड़ा हुआ नजर आता है। अब तक इस पूरे मुद्दे पर उन्होंने कुछ भी बात कहने से परहेज कर रखा है, लेकिन आने वाले दिनों में जब इस पूरे जो है मुलाकातों का दौर जो ख़त्म होगा, उसके बाद जब मंत्रिमंडल विस्तार होगा तो ज़रूर ये मामला भी उसमें निकल कर के आएगा कि eknath shinde से ओम बिरला का मुलाकात करना, उसके पीछे की बड़ी वजह क्या थी। हालांकि ये भी मामला हो सकता है कि eknath shinde को जो है मंत्रिमंडल विस्तार में उनके विधायकों को ज़्यादा जगह ना देने पर उनको मनाया जा रहा हो, क्योंकि वो जिन विधायकों को ये लालच दे करके लाए हैं कि नई सरकार में एक बड़ा पद, एक बड़ी जिम्मेदारी आपको दी जाएगी, अगर और अगर उस पर वो खड़े नहीं उतरते हैं तो जाहिर सी बात है कि उनके विरोध का सामना करना पड़ेगा। और यही डर है कि इस समय eknath shinde अपने विधायकों को एकत्रित करने के लिए लगातार अपने राजनीतिक कद को बढ़ा रहे हैं, चाहे वो जो है जो प्रचार का मामला हो, जब उन्होंने जो है पेपर में या और जगहों पर जो होर्डिंग्स लगाई उसमें देवेंद्र फडणवीस का चेहरा गायब किया जाना, तो ये सारी बातें बतलाती है कि महाराष्ट्र में इस गठबंधन की जो सरकार चल रही है उस गठबंधन के भीतर सब कुछ ठीक नहीं है और मंत्रिमंडल विस्तार के समय और भी मामला जो है बिगड़ सकता है।
वाकई देखिए, ये तो बहुत बड़ा सवाल भी है। और यहाँ पर जिस तरीके से अबरार आपने कहा कि कहीं ना कहीं मंत्रिमंडल विस्तार में काफ़ी बड़ा एक इसमें योगदान हो सकता है, लेकिन यहाँ पर सवाल ये भी उठ रहा है कि जिस तरीके से लगातार जो विधायक हैं, नाराज विधायक, उनका आंकड़ा बढ़ता हुआ दिखाई दे रहा है। ऐसे में दावा किया जा रहा है कि कैबिनेट विस्तार से पहले सामूहिक रूप से ये नाराज विधायक जो है वो शिंदे को कोई बड़ा झटका दे सकते हैं। इस कयास को किस तरह से देख रहे हैं कि आने वाले समय में वाकई में ये कयास जो है सच होता हुआ दिखाई देगा?
देखिए बिल्कुल जो है विधायक अगर देखिए सबसे बड़ी बात यह है कि इस समय जो महाराष्ट्र में जो है सरकार है वो सरकार भले ही स्थापित ज़रूर है, लेकिन विधायकों के बलबूते ही eknath shinde मुख्यमंत्री बन पाए थे। उनके पास जो आंकड़े हैं वो आंकड़े eknath shinde ने खुद नहीं जुटाए, बल्कि बीजेपी का भी एक बड़ा योगदान है। और हो सकता है कि जब eknath shinde के साथ रहने पर उन विधायकों को कोई बड़ा पद नहीं मिलता, बड़ी जिम्मेदारी नहीं मिलती, तो जाहिर सी बात है कि वो दूसरा राजनीतिक जो है कदम उठा सकते हैं, या वो भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो सकते हैं, या फिर अपनी पुरानी पार्टी uddhav Thackeray की शिवसेना में जा सकते हैं। तो ये पूरा खेल ज़रूर हो सकता है, लेकिन इस समय तक विधायकों के द्वारा किसी भी तरीके के ऐसे संकेत नहीं दिए गए हैं कि वो आने वाले समय में ऐसे कदम उठा सकते हैं। फिलहाल ये ज़रूर कहा जा रहा है कि महाराष्ट्र की सियासत में कई तरीके के सियासी बदलाव आने वाले महीने के भीतर भीतर में हो सकते हैं, क्योंकि मंत्रिमंडल विस्तार को लेकर के भी यही दावे किए जा रहे हैं कि जल्द ही जो है किया जा सकता है। लेकिन ये फॉर्मूला कैसे तय करेगी भाजपा, eknath shinde को कैसे मनाया जाएगा, ये सब देखना होगा।
वाकई बहुत बहुत शुक्रिया अबरार। और वाकई में सवाल लगातार यही बन रहा है कि आखिरकार इस मुलाकात को लेकर के जो लगातार कयास लगाए जा रहे हैं, क्या मंत्रिमंडल विस्तार से पहले वाकई में महाराष्ट्र की सियासत में कोई बड़ा फेरबदल देखने को मिल सकता है या नहीं? फिलहाल के लिए इस खास रिपोर्ट में इतना ही। बाकी ऐसी ही तमाम अपडेट के लिए आप देखते रहें NEXT9NEWS। नमस्कार।